Chapter eight let's be safe. आज हम EVS में चैप्टर एट शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है let's be safe. So Mickey और मिनी कुछ बातें कर रहे हैं। मिनी मिक्की से कह रही है, hey Mickey, why are you holding this crackers in your hand? तो मिक्की कहता है, I will light these crackers and then throw them away, it is so thrilling. तो मिनी ने मिक्की से पूछा कि तुमने ये पटाखे अपने हाथ में क्यों पकड़े हुए हैं? तो मिक्की ने कहा कि मैं इन्हें जलाऊंगा और फिर अपने हाथों से दूर फेंकूंगा और ये बहुत ही थ्रिलिंग है, यानी कि इसमें बहुत मज़ा आएगा। तो मिनी कहती है, that is not a sensible thing to do, it is very dangerous, they can burst in your hand and cause burns. So Mickey कहता है, how can we celebrate a festival without cracker, it will be boring. यानी कि जब मिक्की ने कहा कि वो पटाखों को अपने हाथ में जलाएगा और फिर दूर फेंकेगा, तो मिनी ने कहा कि ये सही नहीं है, ये बहुत ही ख़तरनाक है, क्योंकि इससे हो सकता है कि जो पटाखे हैं वो हाथ में ही फूट जाएं और हाथ जो है वो जल जाए या कोई और इंजरी हो जाए। तो मिक्की कहता है कि पटाखों के बिना दिवाली कैसे मना सकते हैं, ये तो बहुत बोरिंग हो जाएगा। तो आखिर में मिनी कहती है, we can burn crackers under the supervision of an adult, avoid burning them, they cause smoke and dirt. यानी कि हम बड़ों की देखरेख में पटाखों को जला सकते हैं और हो सके तो हमें कुछ एक पटाखे अवॉइड करने चाहिए, क्योंकि उनकी वजह से जो है धुआं और गंदगी फैलती है। सो पेव the way में हमें दिया है, put a cross on the activities you think are wrong, यानी कि जो एक्टिविटीज़ आपको रॉन्ग लगती हैं उनके आगे आपको क्रॉस का निशान बनाना है। सो, सबसे पहले हम देख सकते हैं पिक्चर में कि एक लड़का सड़क के बिल्कुल बीचों बीच जो है खेल रहा है, तो ये एक रॉन्ग एक्टिविटी है। नंबर टू, एक लड़की अपने घर में सफाई कर रही है, तो ये रॉन्ग नहीं है, राइट है, इसीलिए इस पे हम क्रॉस का निशान नहीं लगाएंगे। नंबर थ्री, एक लड़का स्विमिंग कर रहा है, तो स्विमिंग करना भी एक हेल्दी हैबिट है। और लास्ट में एक लड़का सड़क पर कचरा फेंक रहा है, तो ये रॉन्ग है, इसलिए इस पे हमें क्रॉस करना है। Next, accidents are caused when we are careless, they can cause physical injury, accidents can happen anywhere, at home, while playing, on road or while traveling. All these accidents can be avoided if we are careful and follow safety rules. तो एक्सीडेंट्स जो हैं वो तभी होते हैं जब हम केयरलेस होते हैं। केयरलेस यानी जब हम ध्यान नहीं रखते, यानी जब हम बेपरवाह हो जाते हैं। एक्सीडेंट्स जो होते हैं उनसे फ़िज़िकल इंजरीज हो सकती हैं, यानी कि हमें चोट लग सकती हैं। और एक्सीडेंट कहीं भी हो सकते हैं, घर पर, खेलते वक्त, सड़क पर या फिर ट्रैवलिंग यानी सफ़र करते वक्त। ये सभी एक्सीडेंट्स जो हैं इनको हम अवॉइड कर सकते हैं अगर हम केयरफुल रहें और सेफ्टी रूल्स को फॉलो करें। यानी अगर हम अपना ध्यान रखें और सेफ, सेफ्टी रूल्स को फॉलो करें तो हम सभी एक्सीडेंट से बच सकते हैं। Safety rules. Safety rules are the rules that help in our safety. We must follow them at the places to avoid injury. Let us know some safety rules. तो सेफ्टी रूल्स जो होते हैं वो हमारी सेफ्टी में हमारी मदद करते हैं, यानी कि अगर हम सेफ्टी रूल्स को फॉलो करते हैं तो हम सेफ रहते हैं और हमें किसी भी तरीके की इंजरी यानी कि किसी भी तरीके की चोट लगने से अगर हम बचना चाहते हैं तो हमें सेफ्टी रूल्स को फॉलो करना चाहिए। और यहाँ पे हमें कुछ एक सेफ्टी रूल्स दिए हुए हैं। सबसे पहले है at home, always keep your books and toys at proper place after using them. Throw the garbage in trash can. Someone might slip on the peels of peels and fall. Do not play with sharp objects like knives, blades and scissors. Do not touch electric switches or plugs. Do not run on the stairs and do not open the door or talk to strangers. So, हमें हमारे बुक्स और टॉयज़ को हमेशा एक सही जगह पर रखना चाहिए। हमें जो भी गार्बेज है यानी जो भी कचरा है उसे प्रॉपरली डस्टबिन में डालना चाहिए और हमें किसी भी तरीके के शार्प ऑब्जेक्ट्स जैसे कि नाइफ, ब्लेड, सीज़र यानी कि, अ, ब्लेड, चाकू, अ, सीज़र यानी कि कैंची, ऐसी चीज़ों से हमें नहीं खेलना चाहिए और हमें इलेक्ट्रिक स्विचेस और प्लग्स को टच नहीं करना चाहिए। इसके अलावा हमें कभी सीढ़ियों पर भागना नहीं चाहिए।
और कभी भी न तो अनजान लोगों से बात करनी चाहिए और ना ही उनके लिए दरवाज़ा खोलना चाहिए। ऑन रोड यानी कि सड़क पर हमें सेफ्टी के कौन से रूल फॉलो करने होते हैं? Always cross the road at the zebra crossing. Always walk on the footpath or pavement. Do not run or play on the road. We must wear our seat belt in a car. If there is no zebra crossing, then before crossing the road, first look towards your right, then left, and finally towards right again. So सड़क पर हमें ये सभी सेफ्टी रूल्स फॉलो करने चाहिए, जैसे कि हमेशा ज़ेबरा क्रॉसिंग जो है उसी पर आप रोड क्रॉस करें। हमेशा जो फुटपाथ बना हुआ है रोड पर या जो पेवमेंट बना हुआ है उसी पर चलें और कभी भी सड़क पर भागें नहीं और सड़क के ऊपर खेलना भी नहीं चाहिए। हमें जब भी हम कार में बैठते हैं हमेशा सीट बेल्ट लगा के रखना चाहिए और अगर ऐसी कोई सड़क है जहाँ पर ज़ेबरा क्रॉसिंग नहीं है तो रोड क्रॉस करने से पहले आप अपने राइट की तरफ देखिए, फिर लेफ़्ट की तरफ देखिए और अगेन एक बार राइट साइड की तरफ देखिए और रोड क्रॉस करिए। इसके अलावा कुछ और भी रूल्स हैं, जैसे obey traffic lights and do not tease stray animals, यानी कि ट्रैफिक लाइट्स का हमेशा उनका पालन करें, यानी अगर रेड लाइट है तो वहीं पे रुक जाएं। और इसके अलावा do not tease stray animals, यानी कि जो जानवर होते हैं सड़क पर उनको कभी भी आप छेड़ें नहीं, उनको चिढ़ाएं नहीं। In school do not jump on the desk or chairs, do not run on stairs or in the corridors, do not leave the bag or bottle on the floor, others may trip and fall. यानी कि स्कूल में आपको किन सेफ्टी रूल्स का ध्यान रखना है, तो कभी भी डेस्क या चेयर यानी कि जिस पर आप बैठते हैं उस पर कभी जंप ना करें। उसके बाद सीढ़ियों, सीढ़ियों पर या कभी भी कॉरिडोर में आप भागे नहीं और कभी भी अपना बैग या बॉटल ज़मीन पर ना छोड़ दें, हो सकता है इससे किसी को ठोकर लगे और वो गिर जाए। तो now I know में यहाँ पे आपको कुछ एक सिंबल्स दिए हैं और उनका जो है एक्सप्लेनेशन दिया है। जैसे पी का सिंबल होता है तो वो होता है नो पार्किंग के लिए। फिर है सिंबल वो है स्पीड ब्रेकर का, यानी आगे जो रास्ते में एक बम बना है और वो, अ, स्पीड ब्रेकर का है तो आपको उसका ध्यान रखना है। फिर है नो हॉर्न और नो राइट टर्न।
Time to pause. Draw a traffic signal in your notebook and colour it. What do the colours of signal mean? यानी आपको अपनी नोटबुक में एक ट्रैफिक सिग्नल ड्रॉ करना है, उसे कलर करना है और ये पता करना है कि उन कलर्स का क्या मीनिंग है। नेक्स्ट है in bus. Wait for the bus at the bus stop in a queue. Do not lean out of a moving bus. Never put your hand or any other body part out of a moving bus. Do not stand on the footboard of the bus and do not get out or in a moving bus. यानी कि जब भी आप बस में सफ़र कर रहे हैं तो बस में जाने के लिए जो लाइन है उसमें प्रॉपरली आप बस का वेट करें और जो है जल्दबाजी ना करें। कभी भी चलती हुई बस से अपने आप को बाहर ना निकालें, यानी कि ना तो अपना हाथ, पैर, कोई भी बॉडी पार्ट जो है वो चलती हुई बस से आपको बाहर नहीं निकालना है। और कभी भी बस का जो फुटबोर्ड होता है, यानी जो एक स्टेप होता है जिससे चढ़ के हम बस के अंदर जाते हैं, उसके ऊपर कभी भी आपको खड़े नहीं रहना है। और कभी भी चलती हुई बस के अंदर ना तो चढ़ने की कोशिश करें और ना ही उसके उसके अंदर से उतरने की। इससे आप गिर सकते हैं और आपको चोट भी लग सकती है। Some other safety rules. Use safety tubes or floaters while swimming. Follow rules of game in the playground. Do not push on the swings, instead wait for your turn. Never jump over fence or from walls. Wear helmet while riding a bicycle and do not fly kites on open terrace. तो कुछ और भी सेफ्टी रूल्स हैं, जैसे कि जब भी आप स्विमिंग कर रहे हैं तब आप ट्यूब्स और फ्लोटर्स का इस्तेमाल करें। जो आप जो भी कोई गेम खेल रहे हैं तो उसमें गेम के रूल का आपको फॉलो करने हैं। कभी भी जब आप झूला झूलते हैं तो उसमें झूले पर जाने के लिए आप एक दूसरे से धक्का मुक्की ना करें, लेकिन अपने टर्न का वेट करें। कभी भी ऊंची दीवारों से या फेंसेस से आपको नहीं कूदना है और जब भी आप साइकिल चला रहे हैं आपको हेलमेट पहनना है। और ऐसा कोई भी टेरेस है कि जो ओपन है, यानी कि टेरेस पे अगर बाउंड्री नहीं बनी हुई है तो ऐसे टेरेस से आप कभी भी पतंग ना उड़ाएं। Next topic is first aid. So first aid is the immediate help given to a person when he or she gets hurt or injured. First aid का मतलब होता है कि जब भी कोई व्यक्ति जिसको चोट लग जाती है उसे दी जाने वाली सबसे पहली हेल्प। यानी कि अगर किसी को कुछ लग गया या कोई बेहोश हो गया, ठीक है, तो ऐसे समय में हम जो भी कुछ करके उसकी हेल्प कर सकते हैं, उसको ट्रीट कर सकते हैं, उसे हम फर्स्ट एड कहते हैं। When a person is hurt, we must not panic. Inform an elder if, if at home or the teacher if in school. Apply ice cube if there is a minor burn. If the injury is serious, the injured must be taken to the doctor. यानी कि जब भी किसी को कुछ लग जाए तो सबसे पहले है कि पैनिक मत, पैनिक नहीं करना है, यानी कि बहुत घबरा नहीं जाना है। किसी बड़े को बताएं अगर आप घर पे हैं, या तो अगर आप स्कूल में हैं तो फिर आप अपने टीचर को इन्फॉर्म करें। अगर कोई माइनर बर्न है, यानी छोटा सा कुछ अगर जल गया है तो उसके ऊपर आइस क्यूब अप्लाई करें, और अगर ज़्यादा चोट है तो फिर जिसे चोट आई है उसे आप हॉस्पिटल ले जाएं। Fun activity, use an old box and prepare your first aid kit. किसी पुराने बॉक्स को यूज़ करके आप एक फर्स्ट एड किट बनाइए। A quick recap, accidents are caused by carelessness. We must follow safety rules to avoid injury. यानी कि हमारी लापरवाही की वजह से, हमारी केयरलेसनेस की वजह से एक्सीडेंट्स होते हैं, और जो इंजरी है, यानी कि हमें जो भी इंजरी होती है या चोट लगती है, अगर हमें उससे बचना है तो हमें सेफ्टी रूल्स को फॉलो करना चाहिए। Safety rules must be followed at home, in school, while playing etcetera. यानी सेफ्टी रूल्स जो हैं वो हर जगह हमें फॉलो करने हैं, चाहे हम घर पे हों, चाहे स्कूल में हो, चाहे हम खेल रहे हों। Lastly, first aid is the immediate help given to a person when injured. यानी कि अगर किसी भी व्यक्ति को चोट लग जाती है तो उसे दी जाने वाली सबसे फर्स्ट जो हेल्प होती है उसे हम फर्स्ट एड कहते हैं।